निवर्तन के बाद अब विनिमय विपत्र में अगला जो क्रम आता है वो होता है विनिमय विपत्र का बैंक द्वारा विनिमय विपत्र की स्वीकृति या फिर बेचान। हालाँकि हमने देखा कि विपत्र पर जो स्वीकर्ता होता है वही उसका भुगतान करता है, लेकिन कई बार ये देखने में आता है कि ये जो स्वीकर्ता होता है यही कई बार बैंक को आदेशित कर देता है कि वो उसके विपत्र का भुगतान करें। तो ऐसी कंडीशन में बैंक उस स्वीकर्ता के द्वारा जो स्वीकृत विपत्र होता है उस पर लिखित धनराशि का भुगतान करता है। कुल मिलाकर एक सुरक्षा के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो ये जो विपत्र का बैंक को बेचान कर दिया जाता है ये काफ़ी सुरक्षित होता है, क्योंकि एक बात तो इसमें स्वीकर्ता जो है वो बैंक को अधिकृत कर देता है भुगतान करने के लिए, बैंक उस विपत्र पर भुगतान करता है, या तो वो भुगतान स्वयं करता है या फिर गारंटी भी देता है कि आपने जो विपत्र लिखा है, स्वीकर्ता ने जिसे स्वीकृत किया है, उस पर निश्चित रूप से जो धनराशि है उसका भुगतान किया जाएगा। यहीं पर हम देखते हैं कि बैंक जो है ज़रूरत पड़ने पर इन विपत्रों के भुगतान के लिए देनदार की तरफ से गारंटी देता है, यानी कहीं ना कहीं ये जो विपत्र होते हैं, इन विपत्रों पर जो पेबल मनी जो होती है, देय जो धनराशि होती है, उसका मिलना और अधिक सुनिश्चित हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से अन्य विपत्रों की अपेक्षा ये जो कंडीशन होती है विपत्र की वो काफ़ी अच्छी होती है। अब उसके बाद विपत्रों का एक क्रम आता है जिसे हम कहते हैं विपत्रों का अनादरण। कई बार जब देय तिथि पर जो विपत्र होता है वो स्वीकर्ता के पास प्रस्तुत किया जाता है कि भाई आपने स्वीकृति दी थी विपत्र पर, वो जो तिथि, जिस तिथि के लिए आपने स्वीकृति दी थी वो कंप्लीट हो गई और अब आपको विपत्र का भुगतान करना है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कारण हो सकते हैं जिसके कारण जो स्वीकर्ता होता है वो विपत्र पर देय धनराशि का भुगतान नहीं कर पाता है और ऐसी कंडीशन में विपत्र अनादरित हो जाता है, यानी कि अप्रतिष्ठित या डिसऑनर्ड हो जाता है। इसकी भी कई अलग-अलग कंडीशन बनती हैं, लेकिन उसके पहले हम ये जान लें कि क्यों ऐसा होता है, क्या-क्या कारण होते हैं स्वीकर्ता के पास विपत्र को अप्रतिष्ठित करवा देने के। तो सबसे पहले इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि एक तो पर्याप्त राशि का ना होना। भाई बिजनेस है, उसने उधार खरीदा है, उसके पास पैसा नहीं होगा तभी तो वो उधार क्रय कर रहा है। तो हो सकता है उसने एक्सपेक्ट किया था कि इस तिथि तक मुझे पैसे मिल जाएंगे और मैं विपत्र में उल्लिखित तिथि जो भी है उस पे जो राशि है उसका भुगतान मैं आपको कर दूंगा, लेकिन उस समय तक हो सकता है उसके पास पर्याप्त धनराशि ना आ पाई हो।
एक कारण हो सकता है कि दिवालिया हो जाए। दिवालिया के बारे में हमने पहले भी पढ़ा। कई बार कुछ व्यापारी ऐसे होते हैं जिनके दायित्व जो होते हैं वो संपत्ति से अधिक हो जाते हैं। तो अगर हम एक पारिभाषिक रूप से या अर्थ समझना चाहें दिवालिया का, तो कोई भी व्यक्ति जिसकी दायित्व जिसके संपत्तियों से अधिक हो जाते हैं वो दिवालिया हो जाता है। और अगर यहाँ पर कोई देनदार दिवालिया हो जाए, स्वीकर्ता अगर दिवालिया हो जाए, तो क्या किया जा सकता है? फिर उससे हम कुछ भी पैसे वसूल नहीं कर सकते। कुछ एक संभावनाएं बनती हैं जब जितना उससे वसूल किया जाना था उससे कुछ एक परसेंट तो मिल जाता है, जिसके बारे में हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। एक कंडीशन ये हो सकती है कि सरकारी आदेश से भुगतान पर रोक। कई बार कुछ ऐसी परिस्थितियां बनती हैं कि सरकार ही उस व्यक्ति को आदेशित कर देती है कि आपके द्वारा किसी भी प्रकार की धनराशि का भुगतान आपके अकाउंट पे से नहीं किया जाएगा, अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाता है। तो ये एक ऐसी कंडीशन बनती है जब निर्धारित तिथि को जो स्वीकर्ता होता है वो विपत्र की राशि का भुगतान नहीं कर पाता। एक परिस्थिति हो सकती है जैसे कि हमने साझेदारी व्यापार में देखा था कि साझेदार पृथक हो जाता है, पागल हो जाए कोई स्वीकर्ता या मृत्यु हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में फिर विपत्र पर उल्लिखित राशि प्राप्त कर पाने का कोई सवाल ही नहीं उठता। एक कंडीशन हो सकती है कि किसी प्रकार के छल कपट के कारण, भाई उसका चरित्र ही खराब था, वो देना ही नहीं चाहता था पैसा, आपने बार बार उसको कॉल किया, रिकॉल किया, लेकिन वो नहीं देना चाहता है, तो फिर आप उसके लिए कुछ नहीं कर सकते। केस या न्यायालयीन जो कार्य होगा वो तो अलग चीज़ है, लेकिन फिलहाल विपत्र तो यहाँ पर अनादृत होना ही पड़ेगा। तो ये कुछ ऐसे कंडीशन बनते हैं जबकि विपत्र अनादृत हो जाता है। अब एक बात आती है जब हम विपत्रों का अनादरण करते हैं, आलोकन व्यय यानी कि नोटिंग चार्जेस। हम जनरल एंट्री उसमें भी देखेंगे कि किस प्रकार हम नोटिंग चार्जेस की पोस्टिंग करते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम जान लें कि आलोकन व्यय क्या है। तो सीधे सीधे तौर पर हम देखते हैं कि विपत्र का अनादरण हो जाने पर वैधानिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से कि वो पैसा कहीं ना कहीं तो हमको मिले, कहीं से भी आ, मिल पाए, अभी नहीं तो भविष्य में मिल पाए, तो उसके लिए एक जो लेखक व्यापारी जो होता है, विपत्र का जो लेखक होता है, वो उस विपत्र का आलोकन करवा लेता है। नोटरी जो होता है न्यायालय के अधीन, गवर्नमेंट के अधीन जो नियुक्त किया जाता है आलोकन का कार्य, विपत्रों पर आलोकन या विपत्रों पर नोटिंग का कार्य करने के लिए, उस व्यक्ति से, उस अधिकृत व्यक्ति से जो लेखक व्यापारी या फिर विपत्र का जो धारक होता है वो उस विपत्र का आलोकन करवा लेता है। अब भाई उसने इतना लंबा प्रोसेस किया, इतनी वैधानिक कार्यवाहियाँ की, तो इसके लिए उसको कुछ ना कुछ नोटिंग एक्सपेंसेस तो देने पड़ते हैं, नोटिंग चार्जेस तो देने पड़ते हैं। यही नोटिंग चार्जेस आलोकन व्यय या नोटिंग चार्जेस कहलाते हैं।
अब अगर यहाँ पर हम देखें तो एक लेखक व्यापारी जो है इसका व्यय करता है नोटिंग चार्जेस का, क्योंकि भाई उसको अपने पैसे की सुरक्षा देखनी है, उसको राशि प्राप्त होनी है, तो वही आलोकन व्यय करेगा। लेकिन बाद में वो इसी आलोकन व्यय को स्वीकर्ता से प्राप्त कर लेता है, क्योंकि ये जो आलोकन व्यय है वो किसके हिस्से में चले जाता है, स्वीकर्ता के हिस्से में चले जाता है, क्योंकि उत्तरदायित्व तो जो था भुगतान करने का वो स्वीकर्ता का था ना, उसने नहीं दिया इसलिए उसको आलोकन करवाना पड़ा, लेखक व्यापारी को इसलिए आलोकन करवाना पड़ा, इसलिए घूम फिर के फाइनली उसका जो चार्ज होता है, उत्तरदायित्व तो जो होता है आलोकन व्यय का, वो स्वीकर्ता के पास चले जाता है। अब इसी क्रम में हम देखते हैं कि जब किसी विपत्र का अनादरण हो जाता है तो अलग-अलग कंडीशन में लेखक और स्वीकर्ता के यहाँ अलग-अलग प्रविष्टियाँ की जाती हैं। तो सबसे पहले कंडीशन की अगर हम बात करते हैं तो कौन-कौन सी कंडीशन होती है जब जनरल एंट्रीज चेंज होती हैं? तो सबसे पहले अगर विपत्र लेखक के पास हो, अगर विपत्र लेखक के पास होता है और उसी कंडीशन में वो अनादृत हो जाता है तो लेखक अपनी पुस्तक में एंट्री करता है acceptor's personal account debit to bills receivable account to cash account. और अमाउंट हम किस प्रकार लिखते हैं, तो फॉर एग्जाम्पल 1000 का एक बिल्स रिसीवेबल था, टेन रुपीज नोटिंग चार्जेस हो गए, तो यहाँ पर हम बिल्स रिसीवेबल की अमाउंट 1000 को बिल्स रिसीवेबल अकाउंट के क्रेडिट में लिखेंगे। नोटिंग चार्जेस की जो अमाउंट है टेन रुपीज़ उसको हम यहाँ कैश अकाउंट के क्रेडिट में लिखेंगे और टोटल जो अमाउंट है वन थाउजेंड टेन रुपीज़ उसको हम यहाँ पर, अ, एक्सेप्टर्स, अ, पर्सनल अकाउंट के डेबिट में लिखेंगे। अ, तो इस तरह से लेखक के यहाँ हम एंट्री करेंगे। और अगर हम बात करें स्वीकर्ता की, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि स्वीकर्ता क्योंकि वो, अ, देने वाला होता है तो उसकी पुस्तकों में हम पंजी प्रविष्टि करते हैं bills payable account debit, noting charges account debit to drawers personal account. अब जैसे कि हमने पहले एग्जाम्पल देखा कि 1000 का वो बिल्स रिसीवेबल था, टेन रुपीज़ उसमें नोटिंग चार्जेस थे, तो 1000 के अमाउंट को हम बिल्स पेबल के डेबिट में लिखेंगे, टेन रुपीज़ नोटिंग चार्जेस को हम नोटिंग चार्जेस अकाउंट के डेबिट में लिखेंगे और, अ, जो टोटल अमाउंट बनती है वन थाउजेंड टेन रुपीज़ वो हम ड्रॉवर्स अकाउंट के क्रेडिट में लिखेंगे। अब एक बात यहाँ पर हमको ध्यान में रखना है कि क्योंकि आलोकन व्यय की जो राशि है वो तो घूम फिर के भुगतान किसको करना है, स्वीकर्ता को। लेखक ने जो आलोकन व्यय दिया है वो कैश देता है, तो लेखक अपने यहाँ आलोकन व्यय की राशि को कैश से दर्शाएगा और स्वीकर्ता उसी आलोकन, अ, व्यय की जो राशि होती है उसको नोटिंग चार्जेस से वहाँ पर प्रदर्शित करेगा। तो इस बात का हमको यहाँ पर ध्यान में रखना है।
यहाँ पर जो आलोकन व्यय है वो स्वीकर्ता के लिए व्यापारिक व्यय होता है एक प्रकार का, और उसी की बात अगर हम लेखक के लिए करें तो लेखक द्वारा किए गए ये जो व्यय होते हैं उनका भुगतान जब आलोकन व्यय का भुगतान जब स्वीकर्ता करता है तो क्योंकि वो उसके लिए एक प्रकार का व्यय है तो व्यय मान के ही उसको वो डेबिट साइड में यानी आलोकन व्यय या नोटिंग चार्जेस जिसे हम कहते हैं उसको वो डेबिट साइड में लिखता है।
अ एक जुलाई 2008 को ब का दस हजार रुपए का देनदार है, जिसके लिए 60 दिन की अवधि का एक विपत्र लिखता है, जिसे अस्वीकार कर ब को वापस लौटा देता है। भुगतान तिथि पर असमर्थ रहने के कारण बिल अनादृत हो जाता है। ब पंद्रह रुपए आलोकन व्यय चुकाता है। अ और ब के पुस्तकों में जनरल के आवश्यक लेखे कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार हैं, आ और ब। ब जो है वो लेखक है और आ जो है वो विपत्र का स्वीकर्ता है। स्टेप बाय स्टेप हम इसमें एंट्री करेंगे। अब हम जिन प्रश्नों को कर रहे हैं वो विपत्र के अनादरण से संबंधित है। हमने वीडियो में देखा कि किस प्रकार जब विपत्रों का अनादरण होता है तो लेखक की पुस्तकों में उनकी जो प्रविष्टियां होती हैं वो कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती हैं। ये देखना पड़ता है कि ये विपत्र जो अनादृत हुआ है वो किस कंडीशन में था, किस परिस्थिति में पड़ा हुआ था और अनादृत हो गया। क्या वो लेखक के पास था या भुना लिया गया था या बेचान कर दिया गया था या और किसी कंडीशन में था। तो इस बात को हमको इस इन पूरे प्रश्नों में जब हम अनादरण के प्रश्न बना रहे हैं तो यहाँ हमको ये फोकस करना है कि विपत्र की कंडीशन जिस दिन वो अनादृत हुआ क्या थी। तो इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि 1 जुलाई 2008 को दस हजार रुपए का एक विपत्र था जिसे कि बा ने लिखा था आ पर, और आ उसको स्वीकृत भी करता है, बा को लौटाता भी है। लेकिन साठ दिन की अवधि का दो महीने के लगभग का ये विपत्र था, लेकिन साठ दिन में आ जो है वो इस विपत्र की राशि का भुगतान नहीं कर सका। यानी कि हम ये मान लेंगे कि ये जो विपत्र है वो अनादरण की तिथि पर लेखक के पास ही था और इसको मानते हुए हमको जनरल एंट्री करनी है। तो आइए देखते हैं सबसे पहले लेखक के पुस्तक में कौन सी प्रविष्टि होगी। पहली एंट्री नॉर्मली होगी जबकि विपत्र का लेखक जो है वो विपत्र लिखता है और स्वीकर्ता को स्वीकृत करने के लिए देता है और स्वीकृति प्राप्त करने के बाद वापस वो ले लेता है, यानी कि bills receivable account debit to A. Ten thousand से हम इसकी एंट्री करेंगे, being bills receivable accepted by ए। और उसके बाद जब ये विपत्र डिसऑनर्ड हो जाता है, अनादृत हो जाता है, तो लेखक के यहाँ क्या एंट्री होती है? यहाँ पर एंट्री होती है स्वीकर्ता का व्यक्तिगत खाता डेबिट प्राप्त विपत्र खाता से, और अगर आलोकन व्यय भी वो पे कर रहा है तो रोकड़ खाता से। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ एंट्री हो जाएगी, स्वीकर्ता कौन है अभी यहाँ पे ए है, तो यहाँ एंट्री हो जाएगी A debit to bills receivable account to cash account. और बिल्स रिसीवेबल जो है वह हमारा टेन थाउजेंड का है, आलोकन व्यय जो डिसऑनर्ड में जो एक्सपेंस हुए हैं वो फिफ्टीन रुपीज के हैं जो कि कैश में आ जाएंगे। तो टोटल टेन थाउजेंड फिफ्टीन जो है वो ए के अकाउंट के डेबिट साइड में आ जाएगा। और नरेशन यहाँ पर हम लिखेंगे being bill dishonoured and noting expenses paid. तो ये दो ही एंट्री लेखक की पुस्तक में होगी। दूसरा पक्षकार जो है ए यानी कि स्वीकर्ता, उसकी पुस्तकों में एंट्री होगी फर्स्ट जबकि वो विपत्र पर स्वीकृति देगा, तो ये अपनी पुस्तक में एंट्री करता है लेखक का व्यक्तिगत खाता डेबिट दे विपत्र खाता से, यानी कि drawers personal account debit to bills payable. तो ड्रॉवर कौन है इसके लिए यहाँ पर बी है। तो ये जनरल एंट्री क्या करेगा अपनी पुस्तक में, B debit to bills payable account. Narration क्या लिखेगा, being acceptance given to bill, और टेन थाउजेंड से सिंपल एंट्री करेगा ये। सेकेंड कंडीशन में जबकि ये विपत्र जो है अनादृत हो जाता है, और कौन सा विपत्र अनादृत हो रहा है, जो लेखक के पास, ड्रॉवर के पास था, तो नॉर्मल यहाँ पर एंट्री हो जाएगी bills payable account debit, noting charges भी है, अगर है तो एंट्री करेंगे, अगर नहीं है तो सिंपल हम बिल्स पेबल टू बी करेंगे। Bills payable account debit, noting charges account debit to B, और नरेशन यहाँ हम लिखेंगे being bill dishonoured and noting charges paid. Bills payable के डेबिट साइड में हम टेन थाउजेंड से एंट्री करेंगे, नोटिंग चार्जेस फिफ्टीन रुपीज है, और बी के क्रेडिट में हम टेन थाउजेंड फिफ्टीन से एंट्री करेंगे। एक अप्रैल दो हजार छह को शंकर ने मंगल को पांच हजार रुपए का माल उधार बेचा। मंगल ने तीन हजार रुपए नगद दिए तथा दो हजार रुपए के लिए तीन माह का एक विपत्र स्वीकार कर लिया। देय तिथि पर बिल का भुगतान न होने से बिल अनादृत हो गया। इन व्यवहारों का लेखा शंकर और मंगल के जनरल में कीजिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार हैं, शंकर और मंगल। शंकर ने मंगल को माल बेचा, यानी कि शंकर जो है वो विक्रेता है और विक्रेता ही विपत्र को लिखता है, यानी कि विक्रेता ही विपत्र का लेखक होता है। तो शंकर ड्रॉवर है, लेखक है। दूसरा पक्षकार है मंगल। मंगल क्योंकि उधार माल खरीद रहा है, क्रेता है, और जो क्रेता होता है वही विपत्र पर स्वीकृति देता है, यानी मंगल जो है वो ड्रॉवी यानी कि स्वीकर्ता है।
अब स्टेप बाय स्टेप हम सबसे पहले लेखक की पुस्तकों में प्रविष्टि करेंगे, यानी ड्रॉवर की बुक में एंट्री करेंगे और उसके बाद मंगल यानी कि स्वीकर्ता यानी ड्रॉविंग की बुक में एंट्री करेंगे। फ़र्स्ट एंट्री, जबकि शंकर जो है वो मंगल को उधार माल बेचेगा तो वो अपनी बुक में एंट्री करेगा Mangal debit to sale being being sold goods on credit. 5000 से इसकी एंट्री हम करेंगे। सेकंड हम यहाँ पर देख रहे हैं कि मंगल जो है वो इस 5000 में से 3000 कैश दे देता है और 2000 के लिए एक बिल लिख देता है। तो चाहे तो हम उसके साथ साथ एक साथ एंट्री भी कर सकते हैं या फिर याद रखने के लिए कि बिल कितने का था अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। तो सेकेंड एंट्री हम करेंगे शंकर यानी कि ड्रॉवर यानी कि लेखक की बुक में cash account debit to Mangal और 3000 से हम इसकी एंट्री करेंगे क्योंकि ये जो नरेशन है वो हम लिखेंगे कैश रिसीव फ्रॉम मंगल। क्योंकि हमने केवल 3000 प्राप्त किया है अभी मंगल से तो 3000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। और बाकी के लिए 2000 जो बाकी है 5000 में से, उसके लिए वो बिल लिख रहा है। तो इसके लिए हम एंट्री करेंगे bills receivable account debit to Mangal 2000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद हम देख रहे हैं कि ये जो मंगल का जो विपत्र था, तीन माह की अवधि का विपत्र जो स्वीकार किया गया था, देय तिथि पर बिल का भुगतान न होने के कारण अनादृत हो गया, डिसऑनर्ड हो गया। तो यहाँ पे भी हम यही मानते हैं कि विपत्र जो था अभी तक ना तो वो बैंक से बट्टे पे बुनाया गया था, ना उसका बेचान हुआ था। तो इस कंडीशन में हम ये मान रहे हैं कि बिल जो था वो अभी शंकर यानी ड्रॉवर यानी कि लेखक के पास ही था। अब फ़र्स्ट कंडीशन अनादरण की, जब विपत्र लेखक के पास रहे और उस कंडीशन में ही अनादृत हो जाए, तो सिंपल एंट्री यहाँ पर होती है, स्वीकर्ता का व्यक्तिगत खाता डेबिट, प्राप्त विपत्र खाता से। किसके बुक में ये एंट्री होगी? शंकर यानी कि ड्रॉवर यानी कि लेखक की पुस्तक में। तो यहाँ क्योंकि स्वीकर्ता कौन है? मंगल है, तो यहाँ एंट्री हो जाएगी Mangal debit to bills receivable account और 2000 से हम इसकी एंट्री करेंगे, क्योंकि यहाँ पर नोटिंग एक्सपेंसेस जैसी कोई जानकारी हमको नहीं दी गई है तो हम उसको इग्नोर कर देंगे। तो ड्रॉवर की बुक में हमने देखा कि किस तरह से चार एंट्री हम यहाँ पर करेंगे। अब स्वीकर्ता यानी कि मंगल की पुस्तकों में हम एंट्री कर दें तो मंगल की पुस्तकों में हम फ़र्स्ट एंट्री करेंगे जबकि वो शंकर से माल खरीदेगा। तो फ़र्स्ट एंट्री हमारी होगी purchase account debit to Shankar 5000 से। सेकेंड एंट्री जबकि वो शंकर को 3000 कैश पेमेंट करेगा, तो सेकेंड एंट्री हो जाएगी यहाँ Shankar debit to cash 3000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। थर्ड एंट्री जो है वो जबकि बैलेंस अमाउंट यानी 5000 में 3000 उसने कैश दे दिया, बचा कितना? 2000। अब इस 2000 के लिए शंकर जो है वो मंगल पर एक विपत्र लिखा था और मंगल उस विपत्र को स्वीकार करके शंकर यानी कि लेखक को देगा। तो इस कंडीशन में स्वीकर्ता क्या एंट्री होगी? लेखक का व्यक्तिगत खाता डेबिट टू बिल्स पेबल, जैसे कि हम पहले एंट्री करते थे, drawers personal account debit to bills payable. तो ड्रॉवर कौन है यहाँ पर? शंकर। तो यहाँ हम एंट्री करेंगे Shankar debit to bills payable और 2000 का बिल है तो 2000 से इसकी एंट्री हम यहाँ पे करेंगे।
नेक्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं कि अब ये विपत्र जो है वो अनादृत हो गया। और कब अनादृत हुआ? जबकि ये लेखक यानी कि शंकर के पास था, क्योंकि हमने कंडीशंस देखी, ना तो वो भुनाया गया है, ना बेचान किया गया है, ना अदर कोई कंडीशन है। तो यही मान के हमने ड्रॉवर यानी कि लेखक की बुक में एंट्री की और यही मानकर हम स्वीकर्ता की पुस्तक में भी एंट्री करेंगे। तो ये एंट्री हो जाएगी bills payable account debit to Shankar, और क्योंकि यहाँ पर हम एंट्री करते हैं bills payable debit to drawer, drawer कौन है यहाँ पर हमारा? शंकर। तो यहाँ एंट्री हमारी हो गई bills payable debit to drawer, और 2000 का बिल था, केवल 2000 के लिए ही बिल लिखा गया था, तो डिसऑनर्ड की भी जो एंट्री है वो 2000 से ही की जाएगी। सुदीप ने शरद पर 1 जनवरी 2006 को 4 माह की अवधि का दस हजार रुपए का एक विपत्र लिखा। यह प्रबंध उसी दिन बेचे गए माल के भुगतान के लिए था। शरद ने इस विपत्र को स्वीकार कर लिया। देय तिथि पर विपत्र अनादृत हो गया एवं सौ रुपए आलोकन व्यय के हुई। सुदीप की बहियों में उपयुक्त के लिए लेखी कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार हैं, सुदीप और शरद। सुदीप एक विपत्र लिखता है यानी कि वो लेखक है, और शरद उस विपत्र को स्वीकार करता है यानी कि वो स्वीकर्ता है। दोनों की पुस्तकों में हमको अलग-अलग पंजी प्रविष्टि करनी है। आइए देखते हैं कि किस तरह से पंजी प्रविष्टियां होंगी। अनादरण से संबंधित ये प्रश्न है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सुदीप जो कि लेखक है, ये जब शरद को माल बेचेगा और उसके बाद जब विपत्र स्वीकार करेगा शरद और वापस सुदीप को देगा, तो सुदीप जो है वो अपने बुक में एंट्री करेगा bills receivable account debit to Sharad, क्योंकि इस कंडीशन में जबकि लेखक को विपत्र स्वीकृत होकर प्राप्त होता है, हमने देखा कि इस कंडीशन में जनरल एंट्री होती है bills receivable account debit to acceptors account. तो एक्सेप्टर कौन है यहाँ पर, स्वीकर्ता कौन है, शरद। तो यहाँ पर हमने एंट्री की bills receivable account debit to Sharad और अमाउंट हम लिखेंगे टेन थाउजेंड और नरेशन यहाँ हम लिखेंगे being bills receivable accepted by Sharad. Second condition, जबकि और कुछ भी पॉइंट यहाँ पर नहीं दिया गया है, अब डायरेक्ट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इस विपत्र का जो शरद है वो भुगतान नहीं कर पाता और विपत्र जो है वो अनादृत हो जाता है। यानी कि ये विपत्र अनादृत कब हुआ, जबकि ये विपत्र लेखक यानी कि सुदीप के पास था। अभी तक सुदीप ने इस विपत्र को न तो बट्टे पे भुनाया है न बेचान किया और कोई भी इस विपत्र के साथ कुछ भी नहीं हुआ है, अभी भी सुदीप ने उसको अपने पास रखा हुआ है। तो ऐसे कंडीशन में जबकि विपत्र लेखक के पास है और अनादृत हो जाए तो एंट्री होती है लेखक के पुस्तक में स्वीकर्ता का व्यक्तिगत खाता डेबिट प्राप्य विपत्र खाता से रोकड़ खाता से, यानी Sharad account debit to bills receivable to cash account.
और यहाँ पर क्योंकि सौ रुपए आलोकन व्यय भी हुए हैं तो उसको भी हम यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी, तो यहाँ हमारी अमाउंट हो जाएगी बिल्स रिसीवेबल में टेन थाउज़ेंड, कैश में वन हंड्रेड और टोटल जो टेन थाउज़ेंड वन हंड्रेड की अमाउंट है वो आ जाएगी हमारी शरद के अकाउंट के डेबिट साइड में टेन थाउज़ेंड वन हंड्रेड। और नरेशन यहाँ हम लिखेंगे being bill dishonoured and noting expenses paid. यहाँ हम ये मान लेंगे कि ये जो नोटिंग एक्सपेंसेस है वो बैंक द्वारा पे किया गया है, क्योंकि स्पष्ट रूप से किसी प्रकार की कोई जानकारी दी नहीं गई है, दिख नहीं रही है कि ये जो नोटिंग एक्सपेंसेस है वो किसके द्वारा पे किया गया है।